आज हम आपको आपके मनपसंद चैनल पर भारत का सामान्य भौगोलिक परिचय, general geographical introduction of India के बारे में जानकारी देने जा रहे हैं। जो परीक्षार्थी विभिन्न प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए जानकारी बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगी। प्रश्न एक, क्षेत्रफल की दृष्टि से देश के चार सबसे बड़े राज्यों का सही क्रम है। सही उत्तर राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश। प्रश्न दो, भारतीय संघ में केंद्र शासित प्रदेश हैं। सही उत्तर आठ। प्रश्न तीन, आदम का पुल, आदम्स ब्रिज निम्न में से किन दो देशों के बीच स्थित है? सही उत्तर भारत एवं श्रीलंका। प्रश्न चार, निम्न में से कौन सा द्वीप भारत और श्रीलंका के मध्य स्थित है? सही उत्तर है रामेश्वरम। प्रश्न पाँच, कर्क रेखा निम्नांकित में से किस एक राज्य में होकर नहीं गुजरती है? सही उत्तर है उड़ीसा। प्रश्न छः, क्षेत्रफल की दृष्टि से तीन सबसे बड़े केंद्र शासित प्रदेश अवरोही क्रम हैं। सही उत्तर है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, दिल्ली व पांडिचेरी। प्रश्न सात, भारतीय मानक समय निम्नलिखित में से किस स्थान के स्थानीय समय को दर्शाता है? सही उत्तर है इलाहाबाद। प्रश्न आठ, मरकत द्वीप एमराल्ड आइलैंड के नाम से प्रसिद्ध है।
सही उत्तर है अंडमान निकोबार द्वीप। प्रश्न नौ, भारत के किस राज्य की सीमा बांग्लादेश से नहीं लगती है? सही उत्तर है मणिपुर। प्रश्न दस, निम्नलिखित में से कौन सा नगर कर्क रेखा पर स्थित है? सही उत्तर है भोपाल। प्रश्न ग्यारह, जनसंख्या तथा क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? सही उत्तर है दूसरा कौमा सातवां। प्रश्न बारह, हिंद महासागर के तट पर स्थित देशों में सर्वाधिक तट लंबाई वाला देश है? सही उत्तर है भारत। प्रश्न तेरह, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य कौन सा है? सही उत्तर है गोवा। प्रश्न चौदह, निम्न में से किस राज्य की सीमा से अधिकतम संख्या में अन्य राज्यों की सीमा छूती है? सही उत्तर है उत्तर प्रदेश। प्रश्न पंद्रह, मैकमोहन रेखा निम्नलिखित में से किन दो देशों को अलग करती है? सही उत्तर है भारत चीन। आप सभी ने भारत का सामान्य भौगोलिक परिचय के बारे में प्रारंभ से अंत तक धैर्यपूर्वक सुना एवं देखने में रुचि ली, उसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद एवं आभार।